हिमाचल के भोले भाले लोग जब गाड़ियों में पंजाब जाते हैं तो उनकी गाड़ियों पर पंजाब यातायात पुलिस के कर्मी गिद्धों की तरह टूटते हैं और उन्हें कार्रवाई के नाम पर डराते और धमकाते हैं और उनसे पैसे तक एंठते हैं। ये आरोप सोलन व्यापार मंडल के अध्यक्ष कुशल जेठी ने पंजाब पुलिस पर लगाए हैं। उन्होंने कहा कि ज्यादातर हिमाचल के लोग पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में काम के लिए जाते हैं, लेकिन कब उन्हें पुलिस पकड़ ले हमेशा ये डर बना रहता है। जेठी ने कहा कि कुछ पुलिसकर्मी तो हमेशा हिमाचल की गाड़ियों की तलाश में रहते हैं और उनसे पाँच सौ रुपये से लेकर हजार रुपये तक रिश्वत एंठते हैं। सोलन व्यापार मंडल के अध्यक्ष कुशल जेठी ने बताया कि वे अक्सर लुधियाना जाते रहते हैं और जब वे लुधियाना प्रवेश करते हैं तो पुलिसकर्मी उनका स्कूटर से पीछा करने लगते हैं और उन्हें रोककर उनसे पैसे एंठते हैं। लेकिन इस बार उन्होंने रिश्वत ना देने का मूड बना लिया, इसलिए जैसे ही पुलिसकर्मियों ने उन्हें रोका तो उन्होंने उसकी वीडियो बनाना आरंभ कर दिया और उन्हें रोकने का कारण पूछा तो पुलिसकर्मी वहाँ से दुम दबाकर भाग गए। उन्होंने प्रदेश सरकार से गुहार लगाई है कि वे पंजाब सरकार से इस विषय में गंभीरता से बात करें ताकि हिमाचल के लोग बेखौफ होकर पड़ोसी राज्यों में जा सकें। उन्होंने कहा कि इस समस्या से प्रदेश का हर व्यक्ति प्रभावित है। उन्होंने कहा कि जब वे हिमाचल से पहाड़ी राज्यों में जाते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि वे किसी अन्य देश में जा रहे हैं।
हिमाचल के लोग जब हिमाचल से बाहर किसी काम के लिए जाते हैं, चाहे पंजाब जाए, हरियाणा जाए, चंडीगढ़ जाए, वहाँ का पुलिस वाला दूर से हिमाचल की गाड़ी को देखकर, हाथ देकर हिमाचल की गाड़ी को रोकता है। और मुझे समझ में नहीं आती कि वो हिमाचल की गाड़ी को क्यों रोकते हैं। वो पैसे ऐंठते हैं, पैसे मांगते हैं, सरेआम पैसे मांगते हैं। और इस समस्या से मेरे ख्याल हिमाचल का तो प्रत्येक व्यक्ति जो गाड़ी लेके कभी बाहर गया होगा वो जरूर इस समस्या से उसका सामना हुआ होगा। हजारों गाड़ियां जा, जा रही होती हैं, दूर से देखते हैं हिमाचल का नंबर है, उसको पुलिस वाले साइड बुला लेते हैं, परेशान करते हैं, उसको डिले करते हैं। और चाहे बच्चे हो साथ में, बुजुर्ग हो, उसके साथ चाहे पेशेंट हो, वो बंदा किसी मजबूरी में जा रहा है, लेकिन इसकी कोई सुनवाई नहीं की जाती। कागज़ दिखाओ के नाम के ऊपर परेशान किया जाता है, उससे बाद में पैसे ऐंठ के छोड़ा जाता है या उसका चालान काट दिया जाता है। मेरे समझ में ये नहीं आती, क्या हिमाचल के लोग हिंदुस्तानी नहीं है? क्या ये बॉर्डर पाकिस्तान और भारत की सीमा का बॉर्डर है? ये क्यों रोका जाता? क्या आज तक किसी सरकार का, किसी ऑफिसर का इस तरफ ध्यान नहीं दिया? मैंने कल एक वीडियो बनाई थी, वो मैं वीडियो भी, वीडियो भी आपको दिखाना चाहता हूँ। मेरे को सातवीं बार एक पुलिस वाले ने वहाँ रोका और मैंने उसको, मैंने कहा आज तो मैं तेरे को अपनी गाड़ी में डाल के कमिश्नर के पास लेके जाऊँगा, और मैं उसकी वीडियो बना रहा था, मेरी वीडियो बनाते बनाते वो दौड़ गया। वो हमारे को सातवीं बार एक ही, हालांकि जगह जगह रोका जाता है, लेकिन वो पर्टिकुलर एक आदमी वो वहाँ खड़ा होता है स्कूटर के अंदर, देखता है हिमाचली गाड़ी, वो मेरे को नहीं औरों को भी रोकता होगा, वो जो बाहर की गाड़ियाँ हैं, उसका एक ही काम होता है पैसे ऐंठना। जब जाते हैं तो दिन में तो यही टेंशन होती है कि हमारे को कोई पहले पंचकूला में रोकेंगे, फिर चंडीगढ़ में रोकेंगे, फिर पंजाब में जो रोकेंगे, पहले जाते हुए रोकेंगे, फिर आते हुए रोकेंगे, तो हम क्या करें, कहाँ जाएं? इस चीज़ का समाधान होना चाहिए। और मैं, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है हिमाचल सरकार को, पंजाब सरकार को, चंडीगढ़ प्रशासन को, और कृपया इसके तरफ ध्यान तो दें।